सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, senior E N T consultant और head and neck cancer surgeon, Mayom hospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बातचीत करूंगा, Mouth cancer. Mouth cancer यानी कि मुंह के अंदर होने वाले कैंसर्स, इनको हम टेक्निकली ओरल कैंसर्स भी कहते हैं। मुंह के अंदर दोस्तों हमारे कई साइट्स होती हैं, जैसे कि जबान के आगे वाला हिस्सा, जबान के पीछे वाला हिस्सा, जबान के नीचे का हिस्सा, हमारे गालों का हिस्सा, नीचे का जबड़ा एवं ऊपर का जबड़ा। इन सारे हिस्सों में होने वाले कैंसर्स को हम ओरल कैंसर्स में कंसिडर करते हैं। आइए तो जानते हैं कि क्या कारण होते हैं ओरल कैंसर्स के। दोस्तों आप लोगों को जान के ये हैरानी होगी कि India में वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा इंसिडेंस है ओरल कैंसर्स का, और इसका मुख्य कारण है हमारे देश में प्रचलित तंबाकू का सेवन एवं paan का सेवन। इसके साथ साथ Smoking और alcohol भी इम्पॉर्टेंट कारण है इस तरह के कैंसर्स के। जैसा कि दोस्त आप लोग जानते हैं कि हमारे देश में ये फैशन है कि लोग तंबाकू को इस्तेमाल करते हैं या मुंह में paan दबा के रखते हैं। काफ़ी देर तक मुंह के अंदर paan को रखने से या तंबाकू को रखने से इसके अंदर जो केमिकल्स होते हैं वो रिलीज़ होते हैं और हमारे मुंह के अंदर की जो म्यूकोजा होती है उसको ये डैमेज करते हैं, जिसके आती स्टेज में कैंसर्स सफ़ेद परत जैसा बन जाता है, जिसको हम लोग ल्यूकोप्लेकिया कहते हैं, या सफ़ेद के साथ लाल पैचेस बन जाते हैं, इसको हम लोग इरिथ्रोल्यूकोप्लेकिया कहते हैं। धीमे धीमे इनमें अल्सर बनने लगता है, घाव बनने लगता है, जिससे ब्लड आ सकता है और कुछ टाइम के बाद इसमें cancer की शुरुआत होने लगती है। आइए तो जानते हैं जब हमारे पास patient mayomhospital में ऐसे आता है तो हम उसे कैसे चेकअप करते हैं। जब भी हम ऐसे patient को देखते हैं तो हम उसका एक कंप्लीट ENT एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें हम मुंह के अंदर के सारे हिस्से की बारीकी से जांच करते हैं। अगर patient को alcohol की, Smoking की, तंबाकू की, paan या paan मसाले की हिस्ट्री होती है तो उसमें हम ये सारे साइट्स को अच्छे से देखते हैं। फैमिली में किसी को cancer की हिस्ट्री तो नहीं है, इसके बारे में भी पता करते हैं। अगर patient हमें हाई रिस्क कैंडिडेट लगता है तो फिर हम पूरे एक मुंह से लेके गले के हिस्से की एक एंडोस्कोपी की जांच भी patient को करते हैं। इसके साथ ही साथ बाहर पे कोई गले में गांठें तो नहीं बन रही हैं, इसका भी हम चेकअप करते हैं। इसके बाद अगर हमें मुंह में कोई घाव मिलता है तो हम उसकी बायोप्सी की जांच करते हैं। बायोप्सी की जांच करने से हमें ये पता लग पाता है कि ये किस स्टेज पे cancer है। कई बार हम अगर हम सतर्क रहते हैं तो कई बार हम cancer को बनने से पहले वाली स्टेज, जिसे प्री कैंसरस लीजन कहते हैं, उस स्टेज पे पकड़ पाते हैं। और अगर हम ऐसे लीजन को पकड़ पाएँ तो फिर हम इनको लेज़र के द्वारा साफ़ कर सकते हैं और cancer में कन्वर्ट होने से रोक सकते हैं। ऐसा करने के साथ साथ हमें patient को सचेतना बहुत ज़रूरी है कि हमें उसे रेगुलर बेसिस पे देखना ज़रूरी है और हर उसे एक से दो महीने पे हम बुला बुला के देखते रहते हैं जब तक हम कंफर्म नहीं हो जाता कि इसमें cancer नहीं बन रहा है।
अगर बायोप्सी में patient को cancer की बीमारी निकल के आती है तो हमें उसका आगे डेफिनेटिव इलाज करने की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए हम patient का स्टेजिंग का टेस्ट करते हैं, जिसमें हम मुंह के अंदर का CT scan, MRI scan, PET scan जैसी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। इसको करने के पश्चात हम patient के लिए treatment प्लान फाइनलाइज करते हैं। ज़्यादातर patients को ऑपरेशन की सलाह दी जाती है, कुछ patients को हम रेडियोथेरेपी की सलाह भी देते हैं। इसके साथ साथ ऑपरेशन के बाद हम patient से रिकंस्ट्रक्शन के ऑप्शंस भी डिस्कस करते हैं, जैसे कि ऑपरेशन करके जो कैंसरस टिश्यू है हमने मुंह के अंदर से हटा दिया, उसके बाद हम हाथ से या पैर से या छाती पे से मांस लेके वहाँ पे लगाते हैं, जिससे कि हमारे मुंह का जो काम है खाने का, बोलने का, वो हम पूरे तरीके से आगे कर सकें। टेक होम मैसेज ये है इस टॉक का कि हमें मुंह में होने वाले कैंसर्स के लिए सचेत रहना चाहिए। हमें तंबाकू का सेवन, alcohol का सेवन, Smoking का सेवन एवं paan के सेवन को बंद कर देना चाहिए। हमें इसके बारे में जागरूकता फैलानी चाहिए और किसी भी patient को अगर ऐसा कोई भी डाउट लगता है, हम जब ब्रश करते हैं, अपने मुंह को देखते हैं, तो अगर हमें कोई भी ऐसा सस्पिशियस एरिया लगता है तो उसको तुरंत आइए आप mayomhospital में आके उसकी जांच कराइए, जिससे हम उसको चेक कर सकें और अगर कोई cancer का स्टेज है तो हम उसे जल्दी से जल्दी पकड़ सकें। Thank you.